हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत। आज आपको मटर के छिलके का पकौड़ा बनाने के लिए बता रहे हैं, एकदम बिल्कुल नए तरीके से। आप तो पकौड़े बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज आपको मटर का छिलके का बनाने के लिए बता रहे जो आप फेंक देते हैं और सर्दियों में बहुत सारे मटर मिलते हैं, इसको छिलके का आप लोग फेंक देते हैं। देखिए मटर का छिलका ले लिए हैं, अब इसको साफ पानी से धो लिए थे। अब इसको मिक्सी के जार में लेकर थोड़ा-थोड़ा पीसना है। देखिए मिक्सी के जार में ले लिए हैं, इसमें पानी नहीं डालना है। देखिए इस तरह से ढक्कन लगाकर इसको पीस लेना है। देखिए देखिए इस तरह से पिसाता है। इसमें मोटा-मोटा जो छिलका भी रहता है वो भी रहता है। देखिए अब इसमें कच्चा आलू चार पीस ले लिए हैं, इसको कद्दूकस कर लेना है। देखिए एक कटोरा में पानी ले लिए हैं, इस तरह से कद्दूकस करना है ताकि आलू काला ना हो। देखिए इस तरह से कद्दूकस करना है। देखिए इस तरह से कद्दूकस, सारे आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा। देखिए देखिए सारे आलू को कद्दूकस कर लिए हैं और पानी में रख लिए हैं। अब इसको पानी को निचोड़ कर निकाल लेना है एक प्लेट में। अब देखिए फिर से एक कटोरा ले लिए, उसमें मटर का जो छिलका पीस के रखे थे वो छिलका डाल दिए, पिसा हुआ पेस्ट। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। देखिए अब इसमें डालेंगे जो आलू को कद्दूकस करके रखे थे वो पानी को निचोड़ कर निकाल लेना है। देखिए अब इसमें जाएगा सारे मसाले। अब इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डाल दिए एक कटोरी छोटा सा। अब इसमें जाएगा अदरक, गोलकी, जीरा, हरी मिर्च का पेस्ट। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरी मिर्च है। अब इसमें हल्दी पाउडर है आधा चम्मच। इसमें स्वाद अनुसार नमक है। अब आधा चम्मच साबुत जीरा है। अब इसमें जाएगा जो रेड चिल्ली फ्लेक्स जो होता है वो चिल्ली फ्लेक्स डाल दिए। अब इसमें एक कटोरी बेसन डाल दिए जो पकोड़े बनेगा। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके बेसन को मिक्स करते जाना। इसमें पानी एकदम बिल्कुल नहीं देना है। इसमें मटर में भी जी जो छिलका पीस के रखे थे उसमें पानी है, प्याज और धनिया वनिया में देखिए थोड़ा-थोड़ा करके सारा बेसन को डाल दिया। देखिए इस तरह का इस तरह का पकोड़े का बेटर बना लिए, एकदम ना पतला ना गाढ़ा। अब देखिए एक पैन में सरसों का तेल गरम होने के लिए दिए थे, तेल गरम हो गया है। अब इसमें पकोड़ा डालते जाएँगे। इस तरह से देखिए थोड़ा थोड़ा करके पकोड़ा को डाल, आप चिपटा भी बना सकते हैं, इस तरह भी बना सकते हैं। देखिए बहुत कुरकुरा और खस्ता पकोड़ा बनता है और बहुत टेस्टी लगता है खाने में। इस तरह से पकोड़ा बनाने से बड़े बच्चे लोग सब लोग एकदम खाते हैं बहुत चाव से। देखिए इसी तरह से सारे पकोड़े को डाल देना है और क्रिस्पी होने तक पकने देना। देखिए एक तरफ से पक गया है, अब इसको पलट कर दूसरे तरफ से पका लेते हैं। देखिए एकदम सुनहरा कलर आने लगा है पकोड़े में। देखिए पकोड़ा, ये पकोड़ा पक गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए एकदम क्या देखने में लग रहा है, लग रहा है ना मटर का छिलका का पता चल रहा है? नहीं, एकदम बिल्कुल मटर का छिलका पता नहीं चलता है। देखिए क्या लग रहा है, एकदम बिल्कुल अलग तरीके से पकोड़े बनके तैयार हो गए, एकदम चटपटा और कुरकुरे। अब एक प्लेट में इसको निकाल लेते। देखिए निकाल लिए हैं। इसी तरह से सारे पकोड़े को बना लेना है। इस सारे पकोड़े बन गया है। अब एक प्लेट में इसको लेके सर्व कर लेते हैं। देखिए देखिए इस तरह से पकोड़ा बनके तैयार हो गया है, एकदम बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है खाने में। इसको आप सॉस, हरी चटनी, मीठी चटनी, किसी की चटनी के साथ खा सकते हैं। समोसा कचौड़ी फेल कर जाता है। इस तरह से पकोड़ा लगता है खा, अंदर से नरम और बाहर से एकदम कुरकुरा पकोड़े। एक बार इस तरह पकोड़ा बना के घर पर आप ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। मटर के छिलके, आप लोग मटर का छिलका फेंक देते होंगे, लेकिन कटोरे भर भर का मटोरे, मटर का छिलका का पकोड़े बना बना के खा जाइएगा। एक बार इस तरह बना के ज़रूर देखिए, बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट।